एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल MadChem Classes में। तो हम आज अपने मेन ग्रुप के previous year question करने जा रहे हैं। अगर मैं आपसे मेन ग्रुप की बात करता हूं तो इसमें एस ब्लॉक और पी ब्लॉक जो है एलिमेंट्स आते हैं। अगर मैं बात करूं आपके एग्जाम में कितने मार्क्स का आ जाता है ये, तो भाई ये चेंज होता रहता है। कभी जो है 10 से जो है 12 नंबर का भी आपका आ जाएगा, 10 से जो है 12 नंबर जनरली कह सकते हैं कि आपके एग्जाम में जो है ये आता है, ठीक, 10 से 12 मार्क्स का। अगर आपने ये टॉपिक कर लिया तो इतने नंबर आपको इजीली मिल जाएंगे। बट मेन ग्रुप में एक, अगर आप जो है ज़्यादातर स्टूडेंट प्रिपेयर नहीं करते हैं मेन ग्रुप को, क्योंकि इसमें क्या है कि रैंडम क्वेश्चन बहुत आ जाते हैं। अगर आपने मेन ग्रुप पढ़ रखा है तो इसमें आप जो है कम से कम मान लो कि 8 नंबर तो ला सकते हो, बट बाकी क्वेश्चन आप हो सकता है थोड़ा कंफ्यूज हो जाओ, क्योंकि मेन ग्रुप क्या है बहुत बल्कि टॉपिक है, बहुत बड़ा टॉपिक है। तो इसका भाई थोड़ा बहुत देख लेते हैं। अगर मैं बात करूं मेन ग्रुप की तो सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो कार्बन फैमिली से पूछे जाते हैं कि भाई आपको सिलिकॉन के बारे में पूछ लेगा, आपको जो है सिलिकेट पूछ लेगा, और कार्बन की जो मतलब आइसोटोप्स है उनके बारे में पूछ लेगा। दूसरा जिनोन, जिनोन के कंपाउंड आपको बहुत अच्छे से पढ़ने हैं कि जिनोन के कंपाउंड के क्वेश्चन भी अक्सर पूछे जाते हैं। तीसरा फास्फोरस, फास्फो नाइट्रोजन फैमिली से बोल सकते हैं, नाइट्रोजन फैमिली भी आपको अच्छे से पढ़नी है। फिर उसके बाद ये बोरोन की, बोरोन की फैमिली भी आपको अच्छे से पढ़नी है। तो ये आप जो है अच्छे से पढ़ सकते हो, अपने 8 नंबर जो है वो सिक्योर कर सकते हो। चलिए हम previous year question देखते हैं कि भाई किस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। तो देखिएगा, जैसे पहला क्वेश्चन है आपका, देखो मैं बोला था ना जिनोन के, तो जिनोन का ही आ गया। कहता क्या है, complete hydrolysis of XeF4, XeF4 का जो है कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस करा दिया, gives P, whereas alkaline hydrolysis of XeF6 gives Q and R। अगर हम जो है इसका सिंपल हाइड्रोलाइसिस करवा रहे हैं XeF6 का तो P बन रहा है, और अगर बेसिक कंडीशन में हाइड्रोलाइसिस करवा रहे हैं तो P, Q और R बन रहा है मेजर प्रोडक्ट। तो पूछा है P Q R आपका क्या होगा। तो देखिएगा, अगर मैं बात करूं जिनोन की तो XeF6, अगर इसकी मैं वाटर से रिएक्शन कर देता हूं, इसका हाइड्रोलाइसिस करा देता हूं सिंपल। अब वाटर क्या है, किसी की ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज नहीं करता है, तो ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज नहीं करेगा। कितनी ऑक्सीडेशन स्टेट है इसकी, प्लस सिक्स, तो क्या हो जाएगा भाई XeO3 आपका बन जाएगा, ठीक। वहीं अगर हम बेसिक कंडीशन में हाइड्रोलाइसिस कराएं, कि अगर मैं बात करूं XeF6 और इसका मैं हाइड्रोलाइसिस करा रहा हूं, कोई भी बेसिक कंडीशन ले सकता हूं, कोई भी जो है MOH मैंने ले लिया है, ठीक। तो उस केस में होगा क्या कि आपका M, ये मेटल जो भी है, कोई भी मेटल आपका हो सकता है, ये इधर लग जाएगा और ये हाइड्रोजन एक्सी ओ फोर, आपका कुछ इस तरह का जो है आपका कंपाउंड बनेगा, ठीक। और ये क्या होगा, स्लोली डिस्प्रोपोर्शनेशन इसका हो जाएगा और आपका जो है XE O six four minus plus XE आपका जो है कुछ इस तरह से बन जाएगा। परजीनेट आयन, इसे क्या बोलते हैं, परजीनेट आयन। क्या है ये, परजीनेट आयन। और इसका जो है स्ट्रक्चर कुछ इस तरह की होती है, एक्सी, और ये आपका जो है इधर जो है O negative, O negative, O negative और ओ निगेटिव, परजीनेट आयन इसे बोलते हैं। तो कुछ इस तरह के कंपाउंड बनेंगे। तो ये हमारा क्या हो गया भाई, ये हो गया हमारा पी, ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा क्यू, और ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा आर। तो पी क्यू आर, तो आपका कौन सा वाला ठीक है, ए वाला ठीक है। आपको ध्यान रखना है कि जिनोन के आपको हाइड्रोलाइसिस और जिनोन की रिएक्शन ये आपको अच्छे से ध्यान रखनी है। अच्छा, कभी-कभी इसमें क्वेश्चन क्या पूछ लिया जाता है, ऑक्सीडाइजिंग पावर के बारे में पूछ लिया जाता है, जिनोन की ऑक्सीडाइजिंग पावर। तो अगर मैं जिनोन की अगर ऑक्सीडाइजिंग पावर की कंपाउंड की बात करूं तो एक्सी एफ सिक्स की ज्यादा होगी किससे, एक्सी एफ फोर से। एक्सी एफ फोर की ज्यादा होगी किससे, एक्सी एफ टू से। आप ये याद रख सकते हो। दूसरा जो है, एक मैं लिस्ट लिखवा रहा हूं, आप इसमें क्या है कि प्लस मतलब इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी, प्लस सिक्स, प्लस फोर और प्लस टू। दूसरा कि आपको मैं जो है एक और लिखवाता हूं, एक्सी एफ टू ओ फोर आपका एक है। दूसरा क्या है आपका XE O three F three, XE O three F three. अब इस वाले में देखिएगा जिसकी ऑक्सीडेशन स्टेट ज्यादा है उसका जो है सिंपली आपका ये भी ज्यादा होगा, ठीक है, ऑक्सीडाइजिंग पावर। दूसरी चीज इसमें हम देख सकते हैं कि कितना है कि चार दूनी आठ और दो दस प्लस का टेन। इसमें देखेंगे कितना है, तीन दूनी छह आठ प्लस का एट, तो भाई इस वाले की ज्यादा है। तीसरा एक लिस्ट आप जो है अगर चाहो तो याद कर सकते हो, सबसे ज्यादा जो होती है एक्सी एफ सिक्स की होती है, ये ध्यान रखना, ये सबसे ज्यादा एक्सी एफ सिक्स की होती है। फिर XE O two F two, फिर जो है आपका एफ फोर, ये एफ फोर है। फिर आपका आ जाएगा XE O three F, XE O three F two, ये लिस्ट आप याद कर लेना, कभी कभी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेता है। फिर आपका आ जाएगा एक्सी ओ फोर, ये लिस्ट आप याद कर सकते हो ऑक्सीडेशन पावर की। फिर आ जाएगा XE O XE F four O, XE F four O, फिर आपका आ जाएगा एक्सी एफ फोर। तो ये लिस्ट है, ये मोटा मोटी आप याद कर सकते हो। इस तरह के क्वेश्चन भी आपके जिनोन के कंपाउंड में आ जाते हैं। हाँ तो भाई अब दूसरा क्वेश्चन देखिए, कहता क्या है, total number of six member ring, total number of six member ring आपको बतानी है in the polycyclic compound P four N M E six दे रखा है और P two N two M E two का थ्राइस दे रखा है।
अब देखिएगा कभी-कभी आपके रैंडम क्वेश्चन ऐसे आ जाते हैं जो जनरली आपको स्किप करने होते हैं। ऐसे अगर आपको इनकी स्ट्रक्चर नहीं पता थी तो आपको इस क्वेश्चन को बिल्कुल स्किप कर देना था, कोई इसमें अंदाजा नहीं लगाना था। क्या होता है टोटल नंबर, मतलब दोनों को क्या करना है, ऐड करना है। अगर इस क्वेश्चन को मैं देखता हूं तो क्या है, पी फोर की स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से होती है कि भाई चार जो है फास्फोरस हमारे यहां लगे हुए होते हैं और इसमें दे रखा है एन एम ई, तो ये नाइट्रोजन है और इससे लगा हुआ है एक एम ई, नाइट्रोजन है, इससे लगा हुआ है एम ई, यहाँ एक नाइट्रोजन है, इससे लगा हुआ है एम ई, ऐसे यहाँ एक नाइट्रोजन है, इससे लगा हुआ है एम ई, ऐसे यहाँ एक नाइट्रोजन है, इससे लगा हुआ है एम ई, ऐसे यहाँ एक नाइट्रोजन है, इससे लगा हुआ है एम ई। अब ये देखिए इस तरह का आपका ये कंपाउंड होगा, इसकी स्ट्रक्चर। अब इसमें total number of six member ring आपको बतानी है। तो देखिए सिक्स मेंबर रिंग आप कैसे बताओगे, एक सिक्स मेंबर रिंग तो आपकी ये वाली हो गई जो मैंने रेड कर दिया, ये एक सिक्स मेंबर रिंग होगी आपकी, ठीक है। दूसरी सिक्स मेंबर रिंग होगी आपकी ये जो मैंने पूरा सर्कल कर दिया। दो सिक्स मेंबर रिंग देख लिया आपने कि एक तो जो मैंने रेड करा, दूसरा जो है मैंने ये पूरा कर दिया। तीसरी सिक्स मेंबर रिंग आपकी जो है वो ये वाली हो जाएगी और चौथी सिक्स मेंबर रिंग आपकी ये वाली हो जाएगी जो मैं ऊपर की तरफ आपको दिखाया है। तो total number of six member ring इस वाले कंपाउंड में कितनी आ रही हैं, चार आ रही हैं। एक तो पूरी वाली हो गई, एक ये नीचे की, ठीक है, एक ये ऐसे वाली हो गई और एक ये ऐसे वाली हो गई। तो टोटल नंबर ऑफ कितनी आई, चार जो है इसकी सिक्स मेंबर रिंग आ रही है। ऐसे अगर मैं इस कंपाउंड को बनाऊं तो देखिए कंपाउंड क्या है आपका, P two N two M E two का थ्राइस। अच्छा इसे ऐसे भी तो लिख सकते हैं P two N M E six, ऐसे भी तो लिख सकते हैं, बात तो एक ही हुई आपकी। अब देखिए अगर मैं इसकी स्ट्रक्चर बनाऊं तो कुछ इस तरह की होती है कि फास्फोरस फास्फोरस, इससे एक नाइट्रोजन एन एम ई जुड़ा हुआ है, nitrogen M M N M E जुड़ा हुआ है ये, दूसरा एक नाइट्रोजन नाइट्रोजन, इससे भी एम ई जुड़ा हुआ है, इससे भी एम ई जुड़ा हुआ है। देखिए मैं मान सकता हूं कि आपको जो है तब आप एग्जाम दे रहे होंगे ये स्ट्रक्चर नहीं पता होगी, तभी मैं बोला कि कुछ क्वेश्चन जो है स्किप कर देने होते हैं। इसमें अगर टोटल सिक्स मेंबर रिंग देखी जाए तो कितनी होगी, एक ऊपर वाली, एक नीचे वाली, एक टोटल कितनी है, तीन। तो इसमें सिक्स मेंबर रिंग कितनी हुई आपकी, तीन। दोनों को ऐड करना था, क्या आया, सात, तो सेवन इसका जो है वो आंसर यहां आपको करना था, ठीक है। ये वाली स्ट्रक्चर तो आपको याद हो सकती है, वो वाला थोड़ा मुश्किल है अगर आपको याद नहीं है तो। देखिए कहता क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। X, Y and Z are three P block elements in the second row of the periodic table. Second row के एलिमेंट है, सेकंड रो में क्या होता है भाई आपका, ये हो गया कार्बन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, फ्लोरीन हो गया, ये सेकंड रो के एलिमेंट हैं हमारे, ठीक है। कहता क्या है आगे, with electron affinity, electron affinity दे रखी है। इलेक्ट्रॉन अफिनिटी का मतलब इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने की टेंडेंसी, ठीक है। ऑफ ये किलोजूल पर मोल में दे रखी है, माइनस फिफ्टीन, माइनस वन, एक सौ बयालीस, माइनस के तीन सौ तैंतीस, ठीक है, respectively. The correct statement among the following is, हमें करेक्ट स्टेटमेंट बताना है कि माइनस के पंद्रह, माइनस का एक सौ बयालीस और ये दे रखी है, ठीक। देखते पहला क्या कहता है, Y has the highest first ionization energy, कह रहा है कि वाई की जो है आयनाइजेशन एनर्जी सबसे ज्यादा होगी। अच्छा एक कॉमन सी बात बताइए, अगर हम जो है ग्रुप में लेफ्ट टू राइट जाते हैं, लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं, तो जनरली ये नाइट्रोजन को हटा देते हैं। इलेक्ट्रॉन अफिनिटी की अगर बात करूं तो वो क्या होगी, इंक्रीज होती है, इलेक्ट्रॉन अफिनिटी इंक्रीज होती है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन अफिनिटी क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, क्यों? क्योंकि साइज छोटा हो रहा है, न्यूक्लियस की पावर बढ़ रही है, ठीक। दूसरी चीज, लेफ्ट टू राइट जाने पे आयनाइजेशन एनर्जी भी क्या होती है आपकी, आयनाइजेशन एनर्जी भी आपकी इंक्रीज होती है, इनसे इलेक्ट्रॉन निकालना थोड़ा मुश्किल होता है, ठीक। चलिए भाई, तो क्या कहता है, Y has the highest first ionization energy. Y कह रहा मतलब बीच वाला जो है ये, जिसकी आयना इतनी अगर इलेक्ट्रॉन अफिनिटी है तो इसकी जो है आयनाइजेशन एनर्जी भी ज्यादा होगी। नहीं, ये तो कोई बात ही नहीं हुई, क्योंकि हमें तो पता है कि लेफ्ट टू राइट जाने पे क्या हो रहा है, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी बढ़ रही है, साथ साथ जो है इलेक्ट्रॉन अफिनिटी बढ़ रही है, आयनाइजेशन एनर्जी बढ़ रही है। X has the most number of P electron, X मतलब शुरू वाला के जो इलेक्ट्रॉन है वो ज्यादा है, क्या इनमें इलेक्ट्रॉन ज्यादा है पी में या लास्ट वाले में ज्यादा है? भाई लास्ट वाले में ज्यादा है, इसकी इलेक्ट्रॉन अफिनिटी ज्यादा है, ठीक है भाई। X has the highest proton affinity, कह रहा है X की जो है वो प्रोटॉन अफिनिटी ज्यादा है, नहीं वो तो किसकी है कि भाई जिसका न्यूक्लियर पावर ज्यादा है, कौन सा, बाद वाले की। फिर क्या कहते हैं, Z has the highest electronegativity, Z का मतलब सबसे लास्ट वाला, सबसे लास्ट वाले की क्या है कि जिसकी इलेक्ट्रॉन अफिनिटी ज्यादा है, तो ऐसा हो सकता है क्या उसकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ज्यादा है, बिल्कुल ठीक बात है, तो इसका जो है डी वाला ये आंसर हो जाएगा। चलिए भाई नेक्स्ट चलते हैं। The number of oxygen atoms bonded to each phosphorus center in P4O6 and P4O10 respectively. आपको जो है बताना है कि एक फास्फोरस से जो है कितने ऑक्सीजन बॉन्डेड हैं। चलिए भाई अगर मैं बात करूं P4O6 की, तो P4 की स्ट्रक्चर तो मैं आपको बताया हूं क्या होते हैं कि चार फास्फोरस आपको जो है वो ऐसे लगाने हैं, और सिक्स का मतलब क्या हुआ कि सब जो है जितने भी हमारे फास्फोरस हैं सभी जो है ऑक्सीजन से बॉन्डेड है।
ये होगी structure. The number of oxygen atom bonded to each phosphorus. अगर मैं इस एक भी फास्फोरस की बात करता हूं, इसकी बात करता हूं, कितने ऑक्सीजन इससे बाइंड है, तो एक, दो और तीन। कितने बाइंड है भाई? एक फास्फोरस से तीन ऑक्सीजन बाइंड है। चलिए भाई नेक्स्ट चलते हैं। अगर बात करता हूं पी फोर ओ टेन की, तो पी फोर ओ टेन की स्ट्रक्चर कैसी होती है? सिंपल जो है आपको चार फास्फोरस बनाने हैं, सबके बीच में क्या करना है आपको ऑक्सीजन जोड़ देना है। सेम स्ट्रक्चर आपकी किसकी थी? पी फोर ओ सिक्स की। और यहाँ क्या आ जाते हैं, ये डबल बॉन्डेड हो, डबल बॉन्डेड हो, डबल बॉन्डेड हो और डबल बॉन्ड हो। ये होती है आपकी पी फोर ओ टेन की स्ट्रक्चर। एक फास्फोरस से कितने ऑक्सीजन बाइंड है, तो सिंपल बात है कितने बाइंड है आपको दिख रहे होंगे, एक, दो, तीन और चार, तो कितने बाइंड है टोटल? चार। तो देख लीजिए आंसर तीन और चार, तो सी वाला जो है इसका आंसर हो जाएगा। रेस्पेक्टिवली पूछा था तो सी वाला आंसर हो जाएगा। चलिए भाई नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन क्या कहता है, among S I three N four और अल्फा बी एन दे रखा है, ए I N दे रखा है एंड एस एन एक्स दे रखा है। The compound with the highest conductivity is. अगर आपको ध्यान हो तो भाई एस एन एक्स की जो है कंडक्टिविटी वन डायमेंशनल कंडक्टर होता है और बहुत फास्ट होती है। मैं आपको जो है ये बताया हूं कि एस एन एक्स की कंडक्टिविटी बहुत ज्यादा होती है और इतनी ज्यादा होती है कि लोअर टेम्परेचर पे सुपर कंडक्टर का काम करता है। अगर आपका टेम्परेचर जो है वो लो है, कितना टेम्परेचर अगर आपका जो है मतलब माइनस का 4.3 केल्विन के आसपास है तो सुपर कंडक्टर का काम ये आपका करता है, ठीक। और जो आपका अल्फा बी एन है ये इंसुलेटर प्रॉपर्टी है इसकी। और S I three N four की बात करें तो सिलिकॉन के कंपाउंड क्या होते हैं मेनली सेमी कंडक्टर, तो कैसा बिहेव करता है वो एज ए सेमी कंडक्टर। तो हाईएस्ट कंडक्टिविटी किसकी होती है, एस आई एन, ये, एस एन एक्स की जो है आपकी पोलीथायाजाइल, क्या बोलते हैं इसे, पोलीथायाजाइल। तो पोलीथायाजाइल की जो है वो कंडक्टिविटी सबसे फास्ट होती है, वन डायमेंशनल कंडक्टर ये होता है आपका। चलिए भाई देखिए, the reaction of H F with S N O produce P, with S N C L four produce Q. अगर हम एच एफ की रिएक्शन करा रहे हैं एस एन ओ के साथ तो एक पी बना रहा है और एक जो है क्यू बना रहा है। Reaction of one of them P और क्यू, पी और क्यू में से एक की रिएक्शन जो है एन ए एफ के साथ करा रहे हैं तो N A four S N three F ten ये आपका जो है कंपाउंड मिल रहा है। तो आपको बताना है कि हाँ भाई इनकी स्ट्रक्चर आपको बतानी है। तो देखिए भाई अगर बात करूं मैं ऐसे ये वाला क्वेश्चन भी आए तो आपको छोड़ना ही था, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन में आपके गलत होने के चांसेस ज्यादा रहते हैं। और भाई सेक्शन बी में आया तो एक बार कर भी सकते हो, सेक्शन सी में आया तो छोड़ना ही है आपको ये। तो इसकी अगर एच एफ से रिएक्शन करता हूं तो आपका बनेगा S N F two, S N F two बनेगा। ऐसी अगर S N C L four की अगर रिएक्शन एच एफ से करता हूं तो आपका बनेगा एस एन सी एल फोर बनेगा। ठीक है, ये हो गया हमारा पी और ये हो गया हमारा क्यू। अब कहता है कि पी और क्यू में से किसी एक की रिएक्शन कराई हमने जो है, अ, एन ए एफ के साथ, तो हमारा ये स्पेसीज, ये वाली स्पेसीज यील्ड हमारी बन रही है। तो इन दोनों में ये कौन देगा कि भाई ये एस एन एफ टू की अगर रिएक्शन मैं करा दूं किससे, एन ए एफ सोल्ट से करा दूं, तो आपका जो है कंपाउंड बनता है N A four S N three F ten. अच्छा, ये आप कैसे देख सकते हो, आप अंदाजा लगा सकते हो कि ऑक्सीडेशन स्टेट से कि इसकी oxidation state plus two, plus two कितनी है उसकी भी plus two, plus four, plus four. तो यहां से आप जो है इसका पता कर सकते हो। चलिए भाई देखते हैं क्या कहता है। S N three F ten four minus is obtain from P, बिल्कुल ठीक बात है भाई, पी से बना है तो पहला तो बिल्कुल ठीक है। In the solid state P exhibit as a ring structure, अगर ये आपकी सॉलिड स्टेट में है तो पी आपका जो है रिंग स्ट्रक्चर में करता है, ठीक है, ये भी बात जो है रिंग स्ट्रक्चर में ही एग्जिस्ट करता है। अब कहते हैं stereogenic lone pair of electron are present in both and P and Q. भाई स्टीरियोजेनिक लोन पेयर कहां से आ जाएंगे? स्टीरियोजेनिक का मतलब कि उस पर जो है अलग हमारा जो है, अ, चारों डिफरेंट ग्रुप या एटम लगे हुए हों। अगर एस एन की बात करूं, हाँ भाई लोन पेयर तो हैं बट स्टीरियोजेनिक थोड़ी ना होए। और अगर बात करूं क्यू की, क्यू कहाँ है हमारा ये, हाँ लोन पेयर तो है बट स्टीरियोजेनिक थोड़ी ना होंगे, स्टीरियोजेनिक थोड़ी ना होंगे, तो कहाँ बोथ और पी और क्यू पे जो है स्टीरियोजेनिक लोन पेयर प्रेजेंट नहीं है। लास्ट वाला क्या कहता है, Q is weaker Lewis acid. Q क्या बीकर लुईस एसिड है पी वाले से? अगर हम एस एन की बात करें तो कितनी ऑक्सीडेशन स्टेट है, प्लस फोर, इसमें कितनी है प्लस टू, जिसकी ऑक्सीडेशन स्टेट ज्यादा है वो अच्छा लुईस एसिड, तो इसका मतलब ये बात भी गलत है। अगर डी गलत है तो ये गलत है, अगर डी गलत है तो ये गलत है। अब देख लीजिए फिफ्टी फिफ्टी बचा, और मैंने बताया था कौन सा ए वाला सही है और सी वाला भी क्या था, गलत था, तो आंसर क्या हो गया ये। अच्छा, एलिमिनेशन जरूर यूज करना किसी भी क्वेश्चन में, अगर आप कंफर्म हो तो एलिमिनेशन करना, इससे फिफ्टी फिफ्टी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर हम नेक्स्ट बात करें तो भाई अभी ये क्वेश्चन देखिए, कहता है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो रखा है, इसका न्यूक्लियोफाइल बाई दे रखा है, प्रोडक्ट इतना बनना है, तो बताना है हमें इसमें से कौन कौन सी बात जो है वो ठीक है, करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। अगर मैं आपके सामने सिलिकॉन की बात करता हूं तो इससे एक आर लगा हुआ है, आपका जो है आर प्राइम लगा हुआ है, आर डबल प्राइम लगा हुआ है और एक कोई न्यूक्लियोफाइल क्या लगा रखा है, बाई इन्होंने लगा रखा है। जैसी कोई न्यूक्लियोफाइल आया आपके सामने, नहीं पहले तो लगा हुआ है इससे एक्स लगा हुआ है, जैसी कोई न्यूक्लियोफाइल आएगा बाई, तो ये सिलिकॉन क्या काम करता है कि इसके पास जो होता है बैक एंड डी ऑर्बिटल और साइज बड़ा होने की वजह से ये अटैक इधर कर देगा और किस तरह की आपका इंटरमीडिएट बनेगा कि बाई एक्स और ये R double prime, R prime और आर, टीबीपी टाइप की आपकी स्ट्रक्चर इसकी बनेगी। और फिर क्या होगा, जो लिविंग ग्रुप है वो यहां से छोड़ के निकल जाएगा और ये इसका जो है आरडीएस होता है, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप भी इसका ये होता है। चलिए भाई पढ़ लेते हैं। Silylium, silylium cation is form during the reaction. बोल रहा है कैटायन बनेगा, नहीं भाई कैटायन तो नहीं बनता है, पहला हो गया गलत, ए गलत हो गया तो ये गलत हो गया। चलिए भाई आगे चलते हैं। It is a second order reaction, B बिल्कुल ठीक है, तो जिसमें बी आया वो ठीक है, इसमें बी नहीं है तो ये भी हो गया गलत। अब देख लीजिए आगे चलते हैं। The cleavage of the S I X bond is not the rate determining step. क्या जो है वो रेट डिटरमाइनिंग स्टेप नहीं है? बिल्कुल ठीक बात है, सी बिल्कुल ठीक है, तो सी तो एकदम ठीक है। चलिए डी भी पढ़ लेते हैं। The product always show inversion of configuration. क्या हमेशा इन्वर्जन दिखाएगा? नहीं भाई, ऐसा तो नहीं है, इसमें जो है आपका रिटेंशन भी हो सकता है, तो इसका ए वाला जो है वो आंसर ठीक हो जाएगा। इन्वर्जन किसमें होता है? तब आपकी कंप्लीटली एस एन टू हो कि एक अटैक कर रहा है दूसरा निकल रहा है। तो देखिए भाई ये क्वेश्चन देखिए, which of the statement A से डी तक दे रखा है given below are correct for B two H six. Diborane के बारे में दे रखा है, कौन सा स्टेटमेंट जो है आपका ठीक होगा। चलिए पहला क्वेश्चन, पहला जो है ऑप्शन पढ़ते हैं। Addition of E T two O, ether का एडिशन करवा रखा है, इथर की प्रेजेंस में बी एफ थ्री और N A B H four की रिएक्शन करवा रखी है in a polyether solvent produce B two H six. मतलब हमने बी एफ थ्री की रिएक्शन करवा रखी है N A B H four से और पूछा है कि इससे जो है बी टू एच सिक्स बनेगा। हाँ बिल्कुल ठीक बात है, अगर जो है हम बी एफ थ्री की रिएक्शन कराते हैं, बी एफ थ्री की रिएक्शन कराते हैं N A B H four से, N A B H four से, तो बिल्कुल जो है आपका बी टू एच सिक्स बनेगा। पहली बात एकदम ठीक है। दूसरा कहते हैं it has D to D symmetry. नहीं, अगर मैं डाइबोरेन की बात करूं तो डाइबोरेन की स्ट्रक्चर जो है कुछ इस तरह की होती है, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये बोरोन, ये, और यहां से जो है दो हाइड्रोजन लगे हुए हैं। ठीक, अगर मैं इसका पॉइंट ग्रुप देखूं तो डी टू एच होता है, ना कि डी टू डी। एच का क्या मतलब, जहां से हमने जो है प्लेन पास करा उसके जो है परपेंडिकुलर हमारा प्लेन जहां से हमने एक्सिस पास करी उसके परपेंडिकुलर हमारा प्लेन जा रहा है क्या, बिल्कुल, तो इसमें डी टू एच होता है। अगला देखिए, reaction of B two H six with N M E three gives M E three N B H three. ठीक है, चलिए इसे अभी देखते हैं। इट इज ए डायामैग्नेटिक, बिल्कुल डायामैग्नेटिक होता है, मतलब ये ठीक है, ये गलत है, ये ठीक है। अब देखिएगा, अगर हम इसकी बात करें डाइबोरेन की, तो इसका क्लीवेज दो तरह से होता है। कौन कौन सा, तो यहां देखिए इसका क्लीवेज किस तरह से होता है कि एक तो जो है यहां से हो जाए, इसे कहेंगे अनसिमेट्रिकल क्लीवेज। कैसा हो गया ये, अनसिमेट्रिकल, अनसिमेट्रिकल। अच्छा, अगर क्लीवेज इधर से हो कि B H three B H three दोनों तरफ जाए तो उसे कहते हैं सिमेट्रिकल क्लीवेज, सिमेट्रिकल। अब देखिएगा अनसिमेट्रिकल कब होगा और सिमेट्रिकल कब होगा। अगर मैं सिमेट्रिकल क्लीवेज की बात करूं तो वो होता है आपका जनरली जितने भी हमारे बल्कि ग्रुप रहते हैं, कोई भी हमारे बल्कि ग्रुप हो या जो है कार्बन मोनोऑक्साइड हो या किसी भी तरह का इथर हो, इस केस में आपका सिमेट्रिकल क्लीवेज होता है। क्योंकि ये क्या है, एन एम ई थ्री क्या है, ये भी बल्कि है, बल्कि है। और वही अगर अनसिमेट्रिकल क्लीवेज की बात करूं, कोई मेटल हो, कोई भी मेटल हो, या आपका जो है एन एच थ्री हो, या आपका जो है N M E H two हो, कुछ इस तरह के कंपाउंड हो, तो आपका जो है अनसिमेट्रिकल क्लीवेज होता है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो इसका मतलब कौन सा वाला ठीक हो गया, इसका बी वाला आंसर जो है वो ठीक हो जाएगा। चलिए भाई नेक्स्ट चलते हैं। कहते हैं choose the correct statements for the following. आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। पहला है the trend in Lewis acidity among silicon halide is S I four S I B R, ये दे रखा है। अब देखिएगा सिलिकॉन से जितना हमारा हैलाइड वो ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिविटी का अटैच होगा, क्या करेगा, सिलिकॉन पे इलेक्ट्रॉन की कमी करेगा। तब सिलिकॉन पे इलेक्ट्रॉन की कमी होगी तभी तो दूसरे से वो इलेक्ट्रॉन ले पाएगा। तो इसका मतलब लुईस एसिडिटी का ऑर्डर ट्रेंड जो है बिल्कुल ठीक लिखा हुआ है। पहली बात समझ में आई। दूसरा देखते हैं, टिन टू दे रखा है, chloride can act as a Lewis acid not a Lewis base. अगर हम टिन के जो है two chloride S N C L two की बात करें तो कह रहा है ये लुईस एसिड की तरह काम करता है, ना कि लुईस बेस की, बिल्कुल ठीक बात है। ठीक है, अब कह रहे alumino silicate can display Bronsted acidity, कह रहा है एल्यूमिनियम सिलिकेट जो है ब्रोंस्टेड एसिडिटी दिखाता है। अच्छा, एसिडिटी जो है जनरली हम तीन तरह की पढ़ते हैं, कौन कौन सी, आर्हीनियस। आर्हीनियस में क्या होता है, अगर मैं बात करूं, आर्हीनियस में क्या होता है कि हमारा जो है H प्लस क्या करता है, डोनेट करता है। H प्लस क्या करता है, डोनेट करता है। वहीं अगर मैं ब्रोंस्टेड की बात करूं ब्रोंस्टेड की बात करूं तो ब्रोंस्टेड में क्या होता है कि H plus donor, H plus, इसमें H plus डोनर, इसमें H प्लस इन वाटर, मतलब H प्लस की कंसंट्रेशन जो है H three O plus की कंसंट्रेशन बढ़ा देगा। ये जो है H प्लस डोनर का काम करता है। तीसरा जो है अगर मैं बात करूं लुईस की, तो उसमें क्या होता है भाई, lone pair acceptor, lone pair जो हमारे एक्सेप्ट करेगा, लोन पेयर जो हमारे एक्सेप्ट कर लेगा वो हमारा लुईस एसिड। अब कह रहा है कि एल्यूमिनियम सिलिकेट, भाई एल्यूमिनियम की तो चलो हम मान सकते हैं कि एल्यूमिनियम के पास क्या होगा, इलेक्ट्रॉन की कमी होगी, उसके पास ऑर्बिटल है, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकता है, लुईस एसिड का काम कर सकता है कभी कभी वो भी, बट ब्रोंस्टेड एसिडिटी का काम नहीं करेगा। तीसरा वाला गलत है, फर्स्ट एंड सेकंड इसका ठीक है। चलिए भाई नेक्स्ट चलते हैं। तो नेक्स्ट देखिए कहता है which of the following reaction does not occur, कौन सी रिएक्शन इसमें से नहीं होगी। तो अगर मैं फर्स्ट वाले की बात करूं, देखिए फर्स्ट वाली रिएक्शन क्या है, N P C L three दे रखा है, ये जो है, अ, सिक्स एन ए एफ से रिएक्शन कराते हैं एम ई सी एन की प्रेजेंस में, तो ये हमारा बनेगा, बिल्कुल यही बनता है। इसकी स्ट्रक्चर जो है कुछ इस तरह की होती है, ये फास्फोरस, ये नाइट्रोजन, ये नाइट्रोजन, ये, अ, ये फास्फोरस और ये नाइट्रोजन। अब इसमें क्या रहता है, इधर जो है ये डबल बॉन्ड रहते हैं और इससे जो है दो हमारे सी एल सी एल लगे हुए रहेंगे, फास्फोरस से ये सी एल और एक सी एल हमारा ये लगा हुआ, ठीक। जैसे हम इसकी एन ए एफ से रिएक्शन कराएंगे तो क्या होगा, ये इधर अटैक करेगा, ये जाएगा इधर, फिर ये जाएगा इधर, एक सी एल निकल जाएगा और ऐसी प्रोसेस होगा, जितने भी सी एल लगे हुए हैं इनकी, इनकी जगह क्या लग जाएगा, आपका फ्लोरीन लग जाएगा। तो पहली बात एकदम बिल्कुल यहाँ ठीक बोली गई है। दूसरी कहता है कि पी सी एल फाइव की N, N H four C L से रिएक्शन कराएं तो N P C L N बनता है, बिल्कुल ये भी बात ठीक है, ये तो इसे बनाने की जो है फॉस्फेजीन बनाने की हमारी यही प्रोसेस भी होता है, अगर आपको ध्यान हो फॉस्फेजीन बनाने का प्रोसेस ही यही है। नेक्स्ट चलते हैं कि पी एफ थ्री की एन ए एफ से रिएक्शन कराई जाए, यहाँ सी एल था, यहाँ क्या है आपकी बार फ्लोरीन है और यहाँ एफ है, अगर रिएक्शन कराई जाए ये, ये बनेगा नहीं, हम जो है ये इस तरह से नहीं बनाते हैं, जो ऊपर वाली रिएक्शन थी उसके, उसकी रिएक्शन करा के बनाते हैं, क्योंकि जो है फ्लोर जो हमारा ये पी एफ फाइव है और ये इसका बॉन्ड पी के साथ स्ट्रॉन्ग होता है तो जनरली टूटता नहीं है, मतलब ये कंपाउंड इसमें नहीं बन पाता है। तो ये थर्ड वाली रिएक्शन गलत है, फर्स्ट और सेकंड जो है इसका ठीक है, मतलब बी वाला आंसर हो जाएगा। चलिए भाई नेक्स्ट देखते हैं, identify the correct statement for the two reaction given below. Correct statement बताना है। पहले में क्या हो रहा है कि जिन्होंने क्या काम करा, अपना एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिया, इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिया, ठीक।
दूसरी वाली रिएक्शन में क्या हो रहा है कि इसने क्या काम करा, फ्लोराइड एक्सेप्टर का काम कर रहा है, एक्जी एफ फाइव माइनस बना रहा है, फ्लोराइड एक्सेप्टर मतलब एज ए एसिड काम कर रहा है। तो दूसरे वाले में क्या काम करा भाई रिएक्शन में, फ्लोराइड एक्सेप्ट करा है, मतलब लुईस एसिड का काम करा है। पहली वाले में क्या करा है, इलेक्ट्रॉन डोनेट करा है, मतलब बेस का काम करा है। तो देख लीजिए, XG act as a base, XeF four act an acid, हाँ ये वाला बिल्कुल इसका डी वाला आंसर ठीक हो जाएगा। ठीक, चलिए भाई नेक्स्ट चलते हैं। तो नेक्स्ट देखिए, choose the correct statement among the following. L I F is more soluble, क्या दे रखा है, more soluble than L I C L O four in water. अब देखिए जो हमारा एल आई है और फ्लोरीन है, दोनों के साइज जो है इतना परफेक्ट है कि दोनों की बॉन्डिंग बहुत अच्छी है, लैटिस एनर्जी बहुत ज्यादा है। अब लैटिस एनर्जी ज्यादा होने की वजह से वाटर में सोलेबिलिटी क्या है, कम। और वहीं अगर हम दूसरी बात करें, इसका एनायन क्या है, C L O four minus, बड़ा एनायन है, इतनी अच्छी इनकी बॉन्डिंग नहीं है, तो इजीली जो है वाटर में डिजोल्व हो जाएगा, मतलब ये वाला इजीली होगा। क्या कह रखा है, L I F more soluble नहीं भाई, पहला नहीं है, तो पहला नहीं है, पहला नहीं है, इन दोनों में से कोई सा एक आंसर है। दूसरा स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल, अगर हम एल आई का जो है मोर निगेटिव देन एन ए, हाँ बिल्कुल ये तो होता ही है, क्योंकि ग्रुप में अगर हम ऊपर से नीचे जाएं तो क्या होगा कि इलेक्ट्रॉन डोनेट करने की टेंडेंसी बढ़ जाएगी, मतलब इलेक्ट्रॉन डोनेट मतलब रिडक्शन, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल बढ़ रहा है। और इसमें क्या कह रहा है कि मोर निगेटिव, मतलब इसका जो है एल आई का मोर निगेटिव है, बिल्कुल ठीक बात है। मैं वैल्यू भी लिख रखा हूं, अगर आपको, अगर इसमें जो है एक्वस की बात करी जाए और एल आई प्लस और इलेक्ट्रॉन, या जो है आप इसे रिडक्शन पोटेंशियल ही डायरेक्ट लिख सकते हो। रिडक्शन का मतलब एल आई का रिडक्शन हुआ है, यहाँ एल आई बन गया और यहाँ एन ए प्लस अगर एक्वस है हमारा और इसने इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करा तो क्या बन गया, एन ए बन गया, और ये सॉलिड और ये सॉलिड। तो इसका अगर रिडक्शन पोटेंशियल की बात करूं, माइनस का 3.04, माइनस का 3.04 रिडक्शन पोटेंशियल होता है। इसकी वैल्यू की बात करूं तो माइनस का 2.71 होता है। तो दूसरी बात बिल्कुल ठीक है, <coughs> दूसरी ठीक है, तो आंसर क्या हो गया भाई, सी वाला आंसर हो गया। अब लास्ट पढ़ लेते हैं, the heat of hydration of L I gas is greater than N A plus gas. बिल्कुल ठीक बात है, जो जितना छोटा हमारा आयन होगा उसकी हीट ऑफ हाइड्रेशन उतनी ही ज्यादा होगी, मतलब ये भी बात बिल्कुल ठीक है। तो आंसर तो मैं बता ही दिया कि ये वाला हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्या कहता है, in the synthesis of polydimethyl siloxane the chain form branching and terminating agent. Chain forming, chain branching और चैन टर्मिनेटिंग बतानी है। अब चैन कौन बनाएगा भाई? अगर आपका जो है कुछ इस तरह से होगा, एम ई, एम ई लगा हुआ है, इधर सी एल लगा हुआ है, इधर सी एल लगा हुआ है, क्या करेगा? चैन बनाता चला जाएगा, इधर से एक सी एल निकलेगा, ये जो है ऑक्सीजन के साथ जुड़ जाएगा, फिर एस आई आ जाएगा, ये चैन दोनों तरफ बनाता हुआ चला जाएगा। तो ये वाला क्या होगा हमारा? चैन फॉर्मिंग। चैन ब्रांचिंग, जिसमें ब्रांच बन सके, तो ब्रांच किसमें बन जाएंगी भाई? जिसमें तीन सी एल लगे हुए हैं, तीनों तरफ से जो है सी एल निकलेंगे, ऑक्सीजन के साथ बाइंड होंगे, फिर वो सिलिकॉन के साथ बाइंड होंगे और ऐसे जो है ब्रांचिंग होती चली जाएगी। टर्मिनेट करना है भाई, चैन टर्मिनेटिंग की बात करें, एम ई जो है तीन तरफ लगे हुए हैं और एक तरफ क्लोरीन लगा हुआ है, तो इसे अगर जोड़ देंगे तो क्या होगी? चैन रिएक्शन रुक जाएगी, चैन टर्मिनेटिंग हो जाएगी। अब देख लीजिए, रेस्पेक्टिवली बताना है। पहले क्या चैन फॉर्मिंग, फॉर्मिंग में सी एल टू, ठीक है। दूसरा क्या है? चैन ब्रांचिंग, ब्रांचिंग में ये मतलब बी वाला इसका जो है ये आंसर हो जाएगा। ठीक भाई, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। क्या oxidation state of sulphur in dithionous and dithionic acid represent respectively are. Dithionous और डाइथायोनिक एसिड की अगर मैं बात करूं तो इसकी स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से होती है। ये सल्फर, ये डाइथायोनस हो गया आपका, और डाई अगर थायोनिक की बात करूं तो ये कुछ इस तरह से होता है, ये डाइथायोनिक हो गया, ये डाइथायोनस हो गया। अब आप इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे निकालोगे? देखिए ये सल्फर की अगर मैं बात करता हूं तो ये इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींच रहा है, एक बार, दो बार, तीन बार। ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा तो कितनी होगी? Plus three. सल्फर सल्फर की सेम है तो इधर कोई मतलब मतलब नहीं है। अब इसमें कितनी होगी? इसकी भी प्लस थ्री। इसमें देखिए एक बार, दो बार लिए इलेक्ट्रॉन, तीन बार लिए, चार बार लिए, पांच बार लिए, तो कितनी होगी? प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट। ठीक, तो हमें पता चल गया ऑक्सीडेशन स्टेट बनाई प्लस थ्री और प्लस फाइव, मतलब सी वाला इसका आंसर हो जाएगा। चलिए भाई नेक्स्ट चलते हैं। कहते हैं the reaction of I O three minus with I minus, अच्छा आई ओ थ्री की आई माइनस के साथ रिएक्शन कर रखी है in aqueous acidic medium result in. तो ये रिएक्शन देखिए किस प्रकार से होती है आपकी। अगर मैं बात करूं आई ओ थ्री और क्या दे रखा है माइनस, एक्वस में ये हमारा रिएक्शन होती है, और plus five I aqueous, five I minus aqueous. अच्छा ये रिएक्शन याद करना बड़ा कठिन है, तो आप स्किप भी नहीं कर सकते हो जब कभी भी आपके ऐसे क्वेश्चन आए। तो इससे जो है हमारा क्या बनेगा, एक तो बनेगा जो है आयोडीन निकल जाएगा और वाटर।
ये आपका बनेगा कुछ इस तरह से ये रिएक्शन होती है। रिएक्शन बैलेंस भी है आपकी कुछ इस तरह से, ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन आप जो है स्किप भी कर सकते हो अगर आपको समझ में नहीं आता है, नहीं तो इसकी रिएक्शन ये है। चलिए भाई नेक्स्ट चलते हैं। The common hapticity observed for coordination of C sixty to metal centre is. अच्छा, ये अगर हम बात करें तो देखिएगा कुछ इसमें मैं बातें बता देता हूं। अगर सी सिक्सटी, ठीक है, इसमें क्या होता है कि हमारी जो है फाइव मेंबर और सिक्स मेंबर रिंग प्रेजेंट रहती है। जो एक पेंटागोनल रिंग जो है वो फाइव मेंबर होती है और सिक्स मेंबर को हेक्सागोनल रिंग बोलते हैं। तो कुछ स्ट्रक्चर जो है इसकी इस तरह से होती है। तो इसका जो सबसे ज्यादा रिएक्टिव बॉन्ड होता है वो ये बीच वाला ये बॉन्ड रिएक्टिव होता है, इसकी वजह से कंपाउंड एरोमेटिसिटी लूज नहीं करता है और ये जो है मेटल से बॉन्ड बनाने के लिए फ्री है। तो ये और ये दो, तो कितना है, दो है इसकी हेप्टासिटी कितनी होगी, दो होगी। अच्छा, इसमें कुछ और तरह के क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं, जैसे आपका पूछ सकता है कि आपका जो है इस तरह के कंपाउंड में number of five member ring कितनी होगी, नंबर ऑफ सिक्स मेंबर रिंग कितनी होगी। जैसे बात करी जाए C N, C sixty, C seventy, C eighty, तो यहाँ है नंबर ऑफ पेंटागोनल मतलब फाइव मेंबर रिंग और नंबर ऑफ हेक्सागोनल मतलब सिक्स मेंबर रिंग। तो मैं इधर कर देता हूं, तो number of five member ring और नंबर ऑफ सिक्स मेंबर रिंग कैसे बताओगे आप? जितने भी सारे कंपाउंड है, अगर हम पेंटागोनल रिंग की बात करें, फाइव मेंबर रिंग की बात करें, तो सब में जो है बारह होती है। सब में क्या होती है, बारह होती है। और अगर हमें हेक्सागोनल सिक्स मेंबर रिंग निकालनी है तो N by two minus ten करना पड़ेगा। N by two minus ten कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। फर्स्ट वाले का करेंगे कितना आएगा, एन बाई टू कितना बचा थर्टी और दस गए बीस, इसमें बीस हो जाएंगे। इस वाले में N by two thirty five और दस गए ट्वेंटी फाइव आ जाएंगी सिक्स मेंबर रिंग, इस वाले में थर्टी आ जाएंगी। तो ये सिक्स मेंबर और फाइव मेंबर रिंग निकालने का तरीका है। ये भी डायरेक्ट कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लेता है, तो मैंने आपको समझा दिया है। चलिए भाई नेक्स्ट चलते हैं। Choose the correct statement among the following. आपको जो है इसमें करेक्ट स्टेटमेंट चूज करना है। The dihedral angle of O two F two is zero. नहीं भाई, डाईहाइड्रल एंगल जीरो नहीं होता है, क्योंकि जो इसकी आपकी स्ट्रक्चर होती है वो ओपन बुक टाइप, जैसे आपने जो है एच टू ओ टू की पढ़ी होगी, ओपन बुक टाइप, कुछ इस तरह की इसकी स्ट्रक्चर होती है, जिस वजह से डाईहाइड्रल एंगल जीरो नहीं होता है। कह रहा है O F two is generally prepared by the reaction of fluorine gas with dilute two percent aqueous N A O H solution. बिल्कुल ठीक बात है, ये जो है इस तरह से ही रिएक्शन करके बनाया जाता है। O two F two can be readily reduced by H two O, ये भी बिल्कुल ठीक बात है। इसके तीनों आंसर, तीनों जो है ऑप्शन ठीक है। इसकी रिएक्शन भी मैं आपको लिखवा देता हूँ, ठीक है। ये तो पहला आप समझ गए होंगे। दूसरा देखिएगा, अगर मैं बात करूं किसकी, फ्लोरीन गैस की, एफ टू की रिएक्शन अगर मैं एन ए ओ एच से कराता हूं तो इस केस में जो है आपका ओ एफ टू बनता है।
O F two बनता है और साथ साथ में जो है N A F plus H two O, N A F plus H two O, reaction को जो है बैलेंस कर देते हैं। देखना बैलेंस हो गया क्या, हाँ। तो आपका कुछ इस तरह से ये जो रिएक्शन होती है फर्स्ट वाली। सेकंड वाली की बात करूं तो क्या होता है, एच टू एस के साथ अगर हम रिएक्शन कराएं ओ टू एफ टू की, <clears throat> तो इसमें एस एफ सिक्स बनेगा प्लस एच एफ बनेगा। क्या होगा, S F six plus H F और प्लस जो है ऑक्सीजन। <clears throat> तो सल्फर का क्या हो रहा है यहाँ, सल्फर का ऑक्सीडेशन हुआ है और फ्लोरीन का क्या हुआ है भाई, रिडक्शन हुआ है। <clears throat> तो इस तरह से ये रिएक्शन होती है। इसमें तीनों आंसर इसके ठीक है, बी वाला। अब देखिएगा क्या कहता है, in compound N three P three F six the geometry around nitrogen and phosphorus, phosphazene का क्वेश्चन है। तो ये स्ट्रक्चर मैंने आपको अभी सिंपल बना के दिखाई थी कि फॉस्फोरस, फॉस्फोरस, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन और फॉस्फोरस। क्या होता है यहाँ, ये सिक्स मेंबर रिंग बेंजीन की तरह, और फॉस्फोरस का जो है C L, C L, C L, C L और सी एल, सी एल। अगर इसकी हाइब्रिडाइजेशन की बात करूं तो कितनी आएगी, एस पी थ्री। इसकी हाइब्रिडाइजेशन की बात करूं तो कितनी आएगी, S P two, sorry S P, इसकी आएगी एस पी। तो ये क्या हो जाएगा, ये प्लेनर हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, टेट्राहाइड्रल। तो प्लेनर और टेट्राहाइड्रल कहीं दे रखे हैं, हाँ ये नाइट्रोजन की एस पी है और इसकी कितनी होगी, अगर मैं इसकी बात करता हूं तो इसकी आ रही है हमारी एस पी थ्री, ठीक है। तो इसकी जो है ये प्लेनर हो गया, ये टेट्राहाइड्रल। आप जो है हाइब्रिडाइजेशन निकाल सकते हो। <clears throat> चलिए reaction of decaborane B ten H fourteen दे रखा है with acetylene in the presence of E two S gas. अब देखिएगा अगर इसकी रिएक्शन कराता हूं मैं, किसकी, बी टेन एच फोर्टीन की रिएक्शन एसिटिलीन से अगर मैं कराता हूं और in the presence of E T two S, तो इसका जो कंपाउंड बनता है आपका वो सी टू बी टेन और एच ट्वेल्व ये वाला बनता है। तो ये ए वाला आंसर हो जाएगा। इसकी भाई कोई ट्रिक नहीं है, ये आपको जो है याद ही करनी पड़ेगी। भाई अब ये क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन क्या कहता है, both potassium and sulphuric acid form intercalation compound. Intercalation कौन से होते हैं, ग्रेफाइट लेयर के बीच में अगर हमने कोई मेटल या कंपाउंड जो है वो इंसर्ट कर दिया, उसे इंटरक्लेजन कंपाउंड या लैमलर कंपाउंड बोलते हैं। With graphite, the graphite layer are, graphite की लेयर का क्या होगा। अगर हम पोटेशियम की बात करें तो पोटेशियम में हमें एक चीज पता है, क्या करता है भाई, इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है। मान लीजिए ग्रेफाइट है, ठीक है, अगर इसकी हम पोटेशियम के साथ रिएक्शन करें तो क्या होगा कि ग्रेफाइट और जो है पोटेशियम ये जो है इससे लग जाएगा, ये के प्लस ये माइनस। तो मतलब टोटल जो है क्या कर रहा है, रिंग को, रिंग का रिडक्शन कर रहा है। कौन, पोटेशियम रिडक्शन कर रहा है। वहीं अगर हम सल्फ्यूरिक एसिड की बात करें, ये ग्रेफाइट है हमारा और ये जो है एच टू एस ओ फोर, तो इस केस में क्या होगा कि ग्रेफाइट जो है वो आपका ऑक्सीडाइज हो जाएगा, एच एस ओ फोर जो है वो माइनस इधर लग जाएगा।
ठीक है। और इसमें ये सब हो क्या रहा है कि भाई इस वजह से जो है क्या हो रहा है, ग्रेफाइट की जो लेयर है, ग्रेफाइट की जो कंडक्टिविटी है वो इंक्रीज हो जाएगी। तो मतलब हुआ क्या कि ग्रेफाइट की जो रिएक्शन है इनके साथ, पोटेशियम ने तो क्या काम करा, इसे रिड्यूस करा, और H two S O four ने क्या करा, ऑक्सीडाइज करा। तो कौन सा वाला आंसर हो जाएगा भाई, डी वाला इसका आंसर हो जाएगा। अब ये क्वेश्चन देखिए, the final product of the reaction of arachnoborane B four H ten दे रखा है एन एम ई थ्री। अब हमें एन एम ई थ्री का क्या एक चीज तो पता है कि सिमेट्रिकल क्लीवेज कराता है बी टू एच सिक्स के केस में। अगर हमें इसमें नहीं पता तो देखिए इस वाले केस में होता क्या है, बी फोर एच टेन की तब हम रिएक्शन कराते हैं N H N M E three के साथ, तो हमारा जो कंपाउंड बनता है एक तो B H three into N M E three बन जाता है, दूसरा जो है हमारा B three H seven N M E three, N M E three. तो हमारा कुछ इस तरह का कंपाउंड बनता है। इसका आंसर जो होगा वो आपका फर्स्ट वाला हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, among the following choose the correct product that are formed in the reaction of S two C L two with ammonia in C C L four. S two C L two की रिएक्शन करा रखी है आपकी, एस टू सी एल टू की रिएक्शन करा रखी है, किससे करा रखी है, एन एच थ्री से रिएक्शन करा रखी है in the presence of, in the presence of C C L four, और ये रिएक्शन जो हम बेंजीन की प्रेजेंस में भी कराते हैं। तो इसमें क्या बनता है, एस फोर एन फोर जिसकी क्रेडल स्ट्रक्चर होती है अगर आपको पता हो तो, और एस एट बनता है, एस फोर एन फोर और S eight plus N H four C L. तो इस तरह की ये हमारी कुछ रिएक्शन होती है। इसे मैं बैलेंस कर देता हूं, ट्वेल्व सिक्स सिक्सटीन सिक्स सिक्सटीन और यहाँ जो है ट्वेल्व आ जाएगा आपका रिएक्शन, आप बैलेंस कर सकते हो। तो कुछ इस तरह की रिएक्शन होती है। इसमें क्या बनता है, S four N four, S eight और जो है आपका एन एच फोर सी एल। तो एन एच फोर सी एल मतलब ए बी और सी बन रहा है आपका, ए बी और सी आपका इसमें बन रहा है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से, नंबर ऑफ पी एस, आपको पी और एस के बीच के बॉन्ड बताने कितने and P P bond in compound P four S three. मैंने बताया पी फोर जो है आपकी स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से होती है कि चार जो है फॉस्फोरस कुछ इस तरह से लगे हुए होंगे, चेयर फॉर्म में भी आप ये स्ट्रक्चर बना सकते हो अगर चाहो तो, ठीक। अब इसमें होगा क्या कि सल्फर जो है लगे हुए हैं, तीन सल्फर कुछ इस तरह से, ये तीन सल्फर लगे हुए हैं, बाकी जो है जिनके बीच का बॉन्ड है वो ऐसे का ऐसा ही कुछ इस तरह से हमारी इसकी स्ट्रक्चर होती है। अगर मैं पी एस बॉन्ड की बात करूं एक, अब देखिए पी एस बॉन्ड कैलकुलेट कर लेते हैं, एक दो तीन, चार, पांच और छह। कितने पीएस बॉन्ड हैं? छह पीएस बॉन्ड है। कितने पीपी बॉन्ड हैं? तो एक, दो और तीन। पीएस बॉन्ड कितने हैं हमारे? छह। और पीपी बॉन्ड कितने हैं? तीन। तो छह और तीन रेस्पेक्टिवली पूछे, छह और तीन इसका आंसर हो जाएगा। चलिए भाई नेक्स्ट देखते हैं, the reaction of BCl3 with NH4Cl gives product A। तो हमने जब जो है रिएक्शन कराई किसकी, BCl3 की NH4Cl के साथ, तो बोराजीन बनता है। हमें पता है क्या बनता है, बोराजीन। स्ट्रक्चर जो है आप लिख सकते हो कुछ इस तरह से कि N B N B और B N और ये, और इनके बीच में क्या होगा, ये डबल बॉन्ड आ जाएगा। और सबसे यहाँ सी एल सी एल लगा हुआ रहता है, क्योंकि सी एल इधर भी लगा हुआ है एंड नाइट्रोजन से भी, इसके पास भी सी एल और इसके पास भी सी एल है, तो यहाँ सब में जगह जो है आपका सी एल सी एल लगा हुआ रहता है। ठीक, अब दूसरा क्या है, अ, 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 इसकी जो है फिर रिएक्शन हमने किससे कराई, इसकी रिएक्शन जो है NaBH4 से करा दी। NaBH4 क्या काम करेगा, इसे रिड्यूस कर देगा। अच्छा, नाइट्रोजन से तो हाइड्रोजन लगा हुआ है, तो इधर हाइड्रोजन लगा हुआ रहेगा, सॉरी। अब क्या है, इसकी रिएक्शन हमने NaBH4 से करा दी, तो NaBH4 क्या काम करेगा भाई, NaBH4 reduction का काम करेगा, और जहां भी Cl लगे हुए हैं वहां क्या लग जाएगा, हाइड्रोजन लग जाएगा। तो हमारा क्या बन जाएगा, अगर मैं देखूं B3 N3 और H6, B3 N3 H6 हमारा बन जाएगा। ठीक है, ये बन गया B। इसकी रिएक्शन अगर हम HCl से करा दें, इसकी रिएक्शन हम HCl से करा दें तो एडिशन रिएक्शन होती है। एडिशन रिएक्शन क्या आपका क्या बनेगा, B3 N3 Cl3 और H आपके 6 और 3 9 H9, कुछ इस तरह की स्ट्रक्चर आ जाएगी जो आपका A वाला है। ये क्या हो रहा है, सिर्फ एडिशन हुआ है जो है डबल बॉन्ड पे कि एक जो है Cl हमारे, अ, मतलब बोरोन से Cl लग गया और इधर हमारा हाइड्रोजन लग जाएगा, नाइट्रोजन से दो हाइड्रोजन, बोरोन से एक Cl, तो इस तरह की ये कुछ हमारी स्ट्रक्चर बनती है। चलिए देखते हैं, the formation constant for the complex of M plus इतना दे रखा है, क्रिप्टेंट दे रखा है C two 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 follows the order. अच्छा ये ध्यान रखना, अगर मैं क्रिप्टेंट की बात करूं इसकी स्ट्रक्चर जो है कुछ इस तरह की होती है, नाइट्रोजन नाइट्रोजन होता है, इनके बीच में यहाँ एक ऑक्सीजन होगा, ये ऑक्सीजन होगा और ये कुछ बॉन्ड होगा, ये ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन और इसका जो है इधर नाइट्रोजन से बॉन्ड होगा, ऐसी जो है इधर ऑक्सीजन, इधर ऑक्सीजन और ये नाइट्रोजन से बॉन्डेड होगा। तो ये होता है हमारा क्या, two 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 cryptand, two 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 cryptand ये हमारा होता है। इसकी जो आपकी कौन सा मेटल इसमें जो है कैविटी में फिट बैठेगा, तो उससे देखते हैं फॉर्मेशन कांस्टेंट, ठीक। तो इसमें दो चीज देखते हैं, साइज ऑफ कैविटी और साइज ऑफ मेटल। तो कैविटी का साइज हमें कैसे पता चलेगा, क्रिप्टेंट से पता चलेगा, और मेटल का साइज क्या है कि ये बात जो है हमें मेटल को देख के पता चल जाएगी कि साइज बड़ा है छोटा। अगर मैं क्रिप्टेंट की बात करता हूं, क्रिप्टेंट की बात करता हूं, अगर आपका क्रिप्टेंट जो है टू वन वन है तो इसमें जो मेटल फिट बैठता है वो है एल आई प्लस। अगर आपका क्रिप्टेंट टू टू वन है तो इसमें जो मेटल फिट बैठता है वो है एन ए प्लस। अगर आपका टू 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 है इसमें जो मेटल फिट बैठता है वो है के प्लस। तो क्या दे रखा है, टू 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 दे रखा है, तो सबसे ज्यादा कौन सा फॉर्मेशन कांस्टेंट किसका होगा, के प्लस वाले का। के प्लस वाले का एक में ही सबसे ज्यादा दे रखा है ए वाले में, तो इसका आंसर सिंपल ए हो जाएगा, ठीक। अच्छा, इस तरह के जो कंपाउंड है, क्राउन ईथर भी कभी-कभी आपसे पूछ लेता है, क्राउन ईथर के बारे में, क्राउन ईथर। अच्छा, क्राउन ईथर में आपको क्या ध्यान रखना है, अगर आपका जो है क्राउन ईथर है कुछ इस तरह का कि crown ether four, crown ether four है तो इसमें आएगा lithium plus, crown ether five है तो इसमें आएगा एन ए प्लस, और क्राउन ईथर सिक्स है तो इसमें आएगा के प्लस, ठीक है। क्राउन ईथर के भी क्वेश्चन पूछ सकता है, इधर कुछ भी हो सकता है, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, ये टोटल नंबर ऑफ जितने भी हमारे एटम है वो ये शो करता है, ठीक। तो ये आपको ध्यान रखना है क्रिप्टेंट के बारे में और क्राउन ईथर के बारे में। फोर आया तो एन ए प्लस, फाइव आया तो, ओ सॉरी, फोर आया तो एल आई प्लस, फाइव आया तो एन ए प्लस और सिक्स आया तो के प्लस। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, the main product of the reaction of equimolar quantity जो एक्स एफ फोर की एन ए एन ओ थ्री से रिएक्शन हमने करा दी। एक्जी, मैंने बताया था ना एक्सी की सबसे ज्यादा रिएक्शन आती है, तो ध्यान रखना हर बार एक्जी के बारे में क्वेश्चन जो है जरूर आता है। एक्जी के जिनोन के कंपाउंड आप जो है अच्छे से पढ़ के जाना। तो इसमें क्या बनेगा, XeOF4 plus N A F बनेगा और साथ ही साथ जो है इसमें एफ एन ओ टू भी बनता है, एफ एन ओ टू। तो ये रिएक्शन देख के जाना भाई, inorganic की रिएक्शन है, जितनी भी एक्जी की रिएक्शन है ये आप जो है एग्जाम में देख के जाना। आप देख लीजिए कौन सा वाला आंसर हो जाएगा, एक्जी एफ फोर, एन ए एफ और एन ओ टू एफ, तो ए वाला जो है आपका ये आंसर हो जाएगा। अब इसमें देखिए, among F minus, N A plus, O two minus and M G two plus ion, those having the highest and the lowest ionic radii respectively. Highest and lowest ionic radii, ठीक है, किसमें कि भाई इन दोनों में बतानी है और इन दोनों में। तो अगर सबसे बात करूं हाईएस्ट की, तो आपको पता है कि इन सब का जो अगर मैं न्यूक्लियस की बात करता, इलेक्ट्रॉन की बात करता हूं, तो सब में टेन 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 हमारे इलेक्ट्रॉन है।
अगर मैं प्रोटॉन की बात करता हूं, जेड की बात करता हूं कि कौन कितनी ताकत से इलेक्ट्रॉन अट्रैक्ट कर रहा है, तो Mg के पास है बारह, Na के पास है ग्यारह, फ्लोरीन के पास है नौ, ऑक्सीजन के पास है आठ। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारा Mg है उसमें बारह जो है आपके जो है प्रोटॉन हैं जो आपके दस इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कर रहे हैं। इसमें जो है अगर ऑक्सीजन की बात करूं तो इसमें जो है आठ प्रोटॉन है जो दस इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कर रहे हैं। तो खींचने वाली ताकत किसकी ज्यादा है भाई, Mg two plus वाले की। तो इसका मतलब इसका साइज हो जाएगा सबसे छोटा, तो Mg का साइज हो जाएगा सबसे छोटा और ऑक्सीजन का साइज हो जाएगा सबसे बड़ा। तो आंसर कौन सा हो जाएगा हमारा, सी वाला आंसर हो जाएगा। हाईएस्ट आयनिक रेडियाई और लोएस्ट बताई थी, हाईएस्ट सबसे ज्यादा होगी O two minus की और लोएस्ट सबसे ज्यादा होगी हमारी Mg two plus की। तो ये आपके कुछ मेन ग्रुप के क्वेश्चन थे। आशा करता हूं कि आपको पता चल गया होगा कि आपको ज़्यादा फोकस कहाँ करना है। तो सबसे पहले जब भी मेन ग्रुप पढ़ो, जितनी भी जिनोन की रिएक्शनें हैं, जिनोन के बारे में पढ़ा रखा है, उसे कंप्लीट एकदम ए टू जेड कर लो। उसके बाद बोराजीन, बोरोन वाली फैमिली को अच्छे से पढ़ लो। फिर जो है फास्फोरस के क्वेश्चन आपने कई देखने को मिले होंगे तो फास्फोरस वाला पढ़ लो। फिर जो है सल्फर के एसिड के बारे में कि कौन कौन से एसिड होते हैं सल्फर के, तो वो सब पढ़ लो। तो ये चीज़ें हैं जो आपकी ज़्यादा रिपीट रिपीट क्वेश्चन हुए हैं, ठीक है। तो आशा करता हूँ ये आपकी जो है सेशन समझ में आया होगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much everyone.